सो हेलो गाइज वेलकम बैक टू माय योटूब चैनल ग्रूमिंग यूर्सल्फ मैंस मैं हूँ आपका यार और आपका ही दोस्त आसीज और आज फिर एक इंट्रेस्टिंग से वीडियो लेके आया हूं जी हां दोस्तो आज की वीडियो का टॉपिक होने बाला है वह बहुत ही आने के बाद बहुत सारे यार दोस्त है उनको यह लगता है कि यार ग्लोइंग स्किल जो है बाई वर्थ होती है पर ऐसा बिल्कुल नहीं है जो जैनेटिक्स के उपर तो ठीक है 50-60% डिपेंड करता है पर 40-50% आपके केयर पर डिपेंड करता है जी हां दोस्तों बिल्कु करने का सही तरीका मैं आपको पताऊंगा इस वीडियो में आगे चलके सो बढ़ाउट बेस्टिक इन टाइम नेस जम्प इंटू वीडियो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जस्ट मेक सियोर कि आपने इस बंदी को पहली बार देखा है और इस चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकोन को हीट करने जिसे अब अब कमिंग नोटिफिकेशन को बिलकुल भी कभी मिस नहीं करेंगे तो गाइस आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में यह चार सीट मास्क के पैकेट है जी मैंने इसे कुछ दिनों पहले ही बाई किया था एमाजॉन से वहां मुझ 500 रूपीज बिधे चार यह रिसीफ हो गय थे इस पर चार वेरिएंट मैंने लिए हैं आपको एक लियर कर दूं कि आप अपने इस किं टाइप के हिसाब से कोई भी सीट मास्क ले सकते हैं अगर आपकी इस किन वालों के लिए भी मास्क हैं आपकी लाई एश्किन है उसके तो है ही आप अपने कोई भी इसकिन का हिसाब से से ले सकते हैं इस पर भास ज़ारे means जाएंगे आपको ये तो हुई बात दोस्तों कि आपको उसे कहां से लेना है और कौर आपको मिल जाएंगे इसके बाद आप को बहुत सादे ब्रांड के भी सीट मास्क मिल जाएंगे मैं जो सीट मास्क यूज करने वाला हूं इस वीडियो में वह है दा फेस आप का सीट मास्क तफेस वालों ने मुझे यहां कोई पैसे ने दिये हैं इन्में मैंने अपने पैसों से खरीदा है मैं यहां पहले ही आपक मास्क को एपलाई करना यहां दोस्तों मास्क के कई टाइप से उसमें एक टाइप है सीट मास्क का जो में रीजन होता है अपलाई करने का यह आपके फेस को अच्छे से हाइड्रेट और हील कर देता है जो आपके फेस में ऑईल सेक्रेशन होता है उसको एक कंट्रोल भी करत यह अच्छे से आपके पोर्स को क्लीन कर देता है जिससे एकने की प्रॉब्लम्स नहीं रहती है और आपको जो इसकीन है वो एक रेडियंट और ग्लोइंग ब्राइट इसकीन बनाने में हेल्फ करता है आपके फेस को अच्छे से नरिस्मेंट भी प्रोवाइट करता है अंद को यह यहां सीट मास्क पूरा कर देता है तो यह तो हुई इसके फायदे अब मैं बात करूंगा इसको कैसे यूज़ करना है आप देख सकते हैं मैं 11 वेरियंट वाला सीट मास्क यूज़ करने वाला हूँ इसको लगाने का एक मेन रीजन यह है कि समर आ चुका है और समर मे कूलिंग और फ्रेस फिल करने के लिए मुझे एक सीट मास्क की ज़रात थी उसके लिए मैं 11 फ्लेबर का यूज़ कर रहा हूँ यह अच्छे से मुझे फ्रेस फिल कराएगा कि मास्क लगाने के पहले एक चीज का जरूर आपको ध्यान देना है कि आपको अपने फेस को अप्लाई करने वाला हूँ आप देख सकते हैं इसे ओपन करने के बाद यह कुछ इस टाइप का है इसके अंदर पुरह सीरम से भीगा हुआ है कि इसे बहुत ही जेंटली आपको अप्लाई करना है ऐसे निकालने के बाद आप देख सकते हैं कितना जेंटली इसे अप्लाई कर रहा हूँ सेम आपको ऐसे ही करना इसे अप्लाई इसे आपको ऐसे ही सिंप्ली अप्लाई कर लेना है और वेट करना है कि जब तक सीरम आपके फेस में अच्छे से अब्सॉर्ब नहों ये जाए 1 and hall hour तक हावर तक वेट करना है तब तक सीरम अच्छे से आपके आपके फेस पर अब्सॉर्ब हो जाता है अच्छे से आपके फेस इल्स को हाइड्ड्रेट कर देटा तब तक आपको भी कर सकते हैं मुवाल need कर सकते हैं तीवी देख सकते हैं जो भी आपका मन करें वह आप कर सकते हैं गाइस यू कें सी रेट पूरा सीरा मेरे फेस ने अब्सॉर्ब कर लिया है यह पूरा ट्राइब हो चुका है सीट मास्क अब मैं इसे रिमूफ कर लूँगा आप देख सकते हैं इसे रिमूफ करने के बाद कुछ इस टाइप का मेरा फेस दिख रहा है आप इसे रिमूफ करने के बाद एक चीज़ का आपको बिसेश ध्यान रखना है कि आपको फेस बॉस्त नहीं करना है जी यहां दोस्तों जब आपका रेस्ट का टाइम हो चाहे वो जब आप कहीं घर से 2-3 घंटे के लिए बाहर ना निकले आप बिल्कुल रेस्ट करने के कंडिशन में हो तभी इस मास्क अप्लाई करें और इसे रिमूफ करने के बाद आपको ऐसे ही से छोड़ देना है और एक प्रॉपर रेस्ट करना है ऐसे आप इजी टू अप्लाई क करके बता सकते हैं अपना एक्स्पिरियंस और जिससे डिटेट वीडियो चाहिए आप आप वहां मैसेज करके बता दें मेरे पर्सनल लाइट से भी वहां जूड़ सकते हैं ज़रूर हमें इस्टाग्राम में फॉलो कर लें तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो अकर वीडियो